नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? Welcome to Exams Cart. आइए जानते हैं आज यानी 24 अक्टूबर के top 10 news, top 10 currentaffairs। ठीक है, आज की जो करंट अफेयर्स हैं वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। आपकी जितनी भी आगामी परीक्षाएं हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखें और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलना है। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के करंट अफेयर्स की। पहला करंट अफेयर है वी एस श्रीनिवासन द्वारा the origin story of Indian states नामक पुस्तक प्रकाशित की गई है। ठीक है, the origin story of Indian states नामक पुस्तक वेंकट राघवन सुभा श्री श्रीनिवासन द्वारा लिखी गई एक द्वारा लिखी गई है और पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया द्वारा प्रकाशित की गई है। यह भारत के 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों के जन्म की कहानी है। मतलब इंडिया में जो eight state, twenty eight states और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, केंद्र शासित प्रदेश हैं, उनकी जन्म की कहानी है, कैसे उनका गठन हुआ। ठीक है, उनकी कहानी है, तो आपको ज़रूर पढ़नी चाहिए ये बुक। वेंकट रा-, राघवन सुभा श्रीनिवासन बेंगलोर कर्नाटक के एक लेखक, अभिनेता और रणनीति सलाहकार हैं। यह उनकी पहली नॉन फिक्शन किताब है। ठीक है, यही सारी डिटेल इंग्लिश में भी नीचे लिखी हुई है, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं इंग्लिश में अगर आपको पढ़ना है तो। ठीक है, और इसकी पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन ज़रूर कर लें, वहाँ पे और भी स्टेटिक जीके का मटेरियल आपको मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट करंट अफेयर देखते हैं। नेक्स्ट है, छत्तीसगढ़ ने शुरू की Shri Dhanvantari generic medical store योजना। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री कौन है? बुके-, भूपेश बघेल। ठीक है, उन्होंने कम लागत वाली जेनरिक दवाइयाँ, दवाएँ प्रदान करने और राज्य के कमज़ोर लोगों को निर्बाध सेवा यानी कि अनइंटरप्टेड हेल्थ केयर सर्विस सेवा प्रदान करने के लिए Shri Dhanvantari generic medical store योजना नाम से एक नई योजना शुरू की है। योजना के तहत 169 शहरों में करीब 188 मेडिकल स्टोर खोले जाने, जाने की योजना है। ठीक है, तो जितने भी जेनरिक दवाइयाँ हैं उनको डिस्काउंटेड रेट पे ये लोग सेल करेंगे। किसको? कमज़ोर लोगों को, जो कि आर्थिक रूप से सक्षम नहीं होते हैं, उनको ये लोग सेल करेंगे। और कितने परसेंट डिस्काउंट रहेगा? 9 से 71% तक का डिस्काउंट जेनरिक दवाइयों पर रहेगा। ठीक है, तो काफ़ी अच्छी स्कीम है। छत्तीसगढ़ के कैपिटल आपको पता होना चाहिए रायपुर है। छत्तीसगढ़ की गवर्नर कौन है? अनसुईया उइके। और चीफ मिनिस्टर मैंने आपको बता दिया भूपेश बघेल है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है 23 अक्टूबर को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस। ठीक है, हिम तेंदुआ दिवस क्या होता है? इंटरनेशनल स्नो लेपर्ड डे। तो 2014 से हर साल 23 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस मनाया जाता है। यह दिन बिश्केक घोषणा की वर्षगांठ और इस लुप्त, लुप्त प्राय बिल्ली का जश्न मनाने और इसके संरक्षण और संरक्षण के लिए जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। 23 अक्टूबर 2013 को 12 देश के राजनीतिक नेता हिम तेंदुए के संरक्षण पर बिश्केक घोषणा का समर्थन करने के लिए एक साथ आए थे। क्या आप में से किसी को पता है कि बिश्केक किस देश की राजधानी है? अगर आपको नहीं पता है तो आप एक बार गूगल ज़रूर करें। ठीक है, आपको पता होना चाहिए, क्योंकि सीधा सीधा क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि बिश्केक किस देश की राजधानी है, और यदि आपको पता है तो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए डी ए डी आर में बढ़ोतरी को केंद्र ने मंजूरी दे दी है। ठीक है, ये बहुत अच्छी न्यूज़ है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों और पेंशन भोगियों के लिए महंगाई भत्ता यानी कि डियरनेस अलाउंस और महंगाई राहत यानी डियरनेस रिलीफ में तीन प्रतिशत की और बढ़ोतरी को मंजूरी दे दी है। तीन प्रतिशत वृद्धि मूल वेतन पेंशन के अट्ठाईस प्रतिशत की मौजूदा दर से अधिक है और एक जुलाई 2021 से ये प्रभावी हो जाएगा, ये इम्प्लीमेंट हो जाएगी ये स्कीम। ठीक है, और इस, इस बढ़ोतरी के बाद डी ए डी आर बढ़कर इकतीस परसेंट हो जाएगा। पहले था अट्ठाईस परसेंट, अब तीन परसेंट बढ़ गया तो अब कितना हो जाएगा, इकतीस परसेंट मिला करेगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। बारबाडोस ने ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ को हटाकर अपना पहला राष्ट्रपति सुना, चुना। बारबाडोस ने अपने पहले राष्ट्रपति चुना है क्योंकि यह एक गणतंत्र बनने की तैयारी कर रहा है। महारानी एलिजाबेथ को राज्य के प्रमुख के रूप में हटा रहा है। बहत्तर वर्षीय डैम सेंड्रा मैसन तीस नवंबर को शपथ ग्रहण करने के लिए तैयार है। तीस नवंबर को शपथ ग्रहण करेंगे ये, ठीक है, जो ब्रिटेन से देश की स्वतंत्रता की पचपनवीं वर्षगांठ है तीस नवंबर को, ठीक है, इसको चिन्हित करेगा। बारबाडोस कोर्ट ऑफ अपील्स में सेवा देने वाली पहली महिला डैम सेंड्रा 2018 से गवर्नर जनरल हैं। ठीक है, ये यहाँ की राष्ट्रपति बनेंगी डैम सेंड्रा। बारबाडोस की कैपिटल क्या है? ब्रिज टाउन, इंपॉर्टेंट है। डोनाल्ड ट्रंप, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आज की। डोनाल्ड ट्रंप ट्रुथ सोशल नाम से एक नया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लॉन्च करेंगे। ठीक है, डोनाल्ड ट्रंप जो कि आपको पता होगा इससे पहले राष्ट्रपति थे अमेरिका के। ठीक है, डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल नामक एक नए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म लॉन्च करने की योजना की घोषणा की है, जिसे अगले साल की शुरुआत में रोल आउट किया जाएगा। ठीक है, अगले साल ये योजना चालू होगी, ये पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, पूर्व अमेरिकी राष्ट्रपति जिन्हें इस साल की शुरुआत में फेसबुक और ट्विटर से प्रतिबंधित कर दिया गया था, उनका कहना है कि उनका लक्ष्य उन तकनीकी कंपनियों को टक्कर देना है जिन्होंने उन्हें मेगाफोन से वंचित कर दिया है और उनके उदय के लिए सर्वोपरि था जो कि, ठीक है, वो काफ़ी प्रचलित रहते थे, ट्विटर पे काफ़ी कमेंट करते थे, ठीक है, इसलिए ट्विटर ने उनको बैन कर दिया था, तो इसलिए उन्होंने अपना खुद का सोशल मीडिया लॉन्च करने की घोषणा की है बेसिकली। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वीर सावरकर पर लिखी पुस्तक का विमोचन किया। ठीक है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर नई दिल्ली में उदय माहुरकर और चिरायु पंडित द्वारा लिखित वीर सावरकर The man who have prevented partition, the man who have prevented partition, जो कि पार्टीशन को प्रिवेंट कर सकते थे, वो थे वीर सावरकर नामक पुस्तक का विमोचन किया है। मंत्री राजनाथ सिंह ने सावरकर को भारतीय इतिहास का प्रतीक बताया और एक ऐसे राष्ट्र के लिए उनके योगदान का भी वर्णन किया जिस पर अभी तक विचार नहीं किया गया है। ठीक है, उनकी फिलॉसफी बहुत अलग थी। वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट के रूल ऑफ लॉ इंडेक्स 2021 में भारत रहा 79वें स्थान पर। ठीक है, विश्व न्याय परियोजना यानी कि वर्ल्ड जस्टिस प्रोजेक्ट के कानून सूचकांक 2021 के नियम में भारत 139 देशों और क्षेत्र क्षेत्र अधिकारियों में से 79वें स्थान पर है। World justice project of law index 2021 देशों को ज़ीरो और वन तक के स्कोर के आधार पर रैंक करता है, ज़ीरो और वन, ज़ीरो से लेके वन तक। ठीक है, जिसमें एक कानून का, जिसमें एक जो है आपकी रैंक अगर एक है, अगर आपका स्कोर एक है तो कानून के शासन का सबसे मजबूत पालन दर्शाता है। ठीक है, और डेनमार्क, नॉर्वे, फिनलैंड विश्व न्याय परियोजना में के नियम सूचकांक 2021 में शीर्ष पर हैं। कौन कौन से? ये तीन देश, डेनमार्क, नॉर्वे और फिनलैंड। ठीक है, और सबसे लास्ट जो कि 139 देश से टोटल, तो 139 रैंक किसकी मिली है? वेनेजुएला को। हाँ, नेक्स्ट करंट अफेयर है, कहाँ तक हो गए थे अपने? ठीक है, ये हो गया था ये। नेक्स्ट है, श्रीलंका के पहले टेस्ट कप्तान बदुला वर्णपुरा का 68 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। श्रीलंका के पहले टेस्ट कप्तान बदुला वर्णपुरा का संक्षिप्त बीमारी के बाद निधन हो गया। वह अड़सठ वर्ष के थे। दाएं हाथ के बल्लेबाज ने उन्नीस सौ बयासी में इंग्लैंड के खिलाफ श्रीलंका के पहले टेस्ट के दौरान कप्तानी की और तीन टेस्ट खेले, जिसमें कुल मिलाकर 12 की औसत से छियानवे रन बनाकर बनाए थे। उन्होंने 12 एक दिवसीय मैच भी खेले थे, जिनमें उन्होंने 15 की औसत से 180 रन बनाए थे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं और लास्ट करंट अफेयर है आज का। आलोक मिश्रा बने इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड के नए एमडी। ठीक है, कैबिनेट की नियुक्ति समिति ने कैप्टन आलोक मिश्रा को इंडियन पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड के प्रबंधक निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। वह वर्तमान में gateway terminal India private limited Mumbai Maharashtra में संचालन और परि, परिवर्तन नेतृत्व के प्रमुख के रूप में कार्यरत हैं अभी। ठीक है, तो ये थे आज के हमारे टॉप टेन करंट अफेयर्स। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके बताएं जो मैंने क्वेश्चन आपको पूछा है, और साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है इसको जितना ज़्यादा कर सकें। और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करें। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, इसको आप ज्वाइन कर लो, यहाँ पे आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। ठीक है, thanks for watching it, have a great day, bye bye.